Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और भाई आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, जैसा कि आप जानते हैं फिजिक्स का हमारा चैप्टर चल रहा है क्लास टेंथ का, जिसका नाम है प्रकाश-परावर्तन तथा अपवर्तन, जहाँ पर मैंने काफ़ी सारी बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर कर दिए हैं और थोड़ा सा हम एडवांस लेवल पे भी आ चुके हैं। और आज का आपका गोलीय दर्पण का ये है लास्ट पार्ट, जहां पर हम इसे फिनिश करेंगे, यानी कि हमारा जो परावर्तन रिफ्लेक्शन वाला पार्ट है उसमें भी हमें जो गोलीय दर्पण पढ़ना है, सो फाइनली आज ये फिनिश हो जाएगा। सो कैसे हैं आप सभी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कैसी लग रही हैं आपको सारी की सारी क्लासेस। इसी के साथ बेटा मैं आपसे बताना चाहती हूँ हमारे चैनल के बारे में। सो यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी प्रकार की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे चैनल पर जितनी भी क्लासेस होती है वो सब अरेंज फॉर्मेट में होती हैं, जहाँ बेसिक से लेकर एडवांस लेवल करते हैं हम आप सभी का क्लियर। और हाँ, सारे डाउट्स भी तो करते हैं आपके सॉल्व। हम पांच स्टेट बोर्ड कवर कराते हैं बेटा, जैसे UP board, bihar board, mp board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जितना भी हम पढ़ाते हैं वो सब अरेंज फॉर्मेट में तो होता ही है, लेकिन साथ ही साथ सबके नोट्स कहाँ से मिलेंगे? सो बेटा नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप हमारे ई नोट्स और ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। सो दैट्स इट, बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन, इतनी ही जानकारी मुझे आपको देनी थी। आज का सेशन आपको तभी समझ में आएगा जब इसकी पहले की क्लासेस आप ऑलरेडी देख कर बैठे होंगे, तो ही आपको आज का सेशन समझ में आएगा, चीज़ें क्लियर होंगी। क्योंकि आप ऑल ऑफ सडन सीधे पार्ट थर्ड पर आओगे तो ऑब्वियस सी बात है आपका बेसिक कॉन्सेप्ट ही अभी क्लियर नहीं है, तो आपको ये नहीं बनेगा। सो चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं स्फेरिकल मिरर का पार्ट थर्ड। यहाँ पर स्टार्ट करते ही आपके सामने एक एक्टिविटी आई है और इस एक्टिविटी का पूरा कनेक्शन, सीधा कनेक्शन आपके किससे है, पहले वाली एक्टिविटी से। तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत प्यारी सी एक्टिविटी है जो हमने की भी थी और मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से करवाई थी। उसी के बेस पर हमें यहाँ निष्कर्ष करके बताना है। सो ध्यान से सुनिएगा, सारणी नौ दशमलव एक में अगर बेटा ध्यान से सुनिएगा, मैं अगर इस उस टेबल की बात करूं जहां पर मैंने आपको बताया था, उसके पहले एक एक्टिविटी हमने देखी थी कि वस्तु मोमबत्ती को हमने जलती हुई मोमबत्ती के बारे में जाना था और सारणी नौ दशमलव एक में हमने देखा था कि वस्तु को हम कहाँ कहाँ रखते हैं तो किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। क्या आपको मेरी बात याद आ रही है? क्या मैंने ऐसा कुछ आपको पढ़ाया था? तो मैं बोल रही हूँ ना, ये ये वाली वीडियो आपको तभी समझ में आएगी जब इसके पहले वाली वीडियोस आपने देखी होंगी। सो यस, मैंने आपको एक टेबल बनवाई थी, सारणी नौ दशमलव एक के बारे में बताया था, जहां मैंने आपको बताया था कि बेटा वस्तु कहाँ कहाँ रखने पर कैसे प्रतिबिंब बनेगा। सो मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में समझाने की कोशिश करती हूँ। ये है क्या हमारा, सो बेटा ये है हमारा अवतल दर्पण, जो कुछ इस प्रकार से होगा। क्या कहा है मैंने आपसे कि ये है हमारा अवतल दर्पण। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे अवतल दर्पण में मैंने आपको बताया था कुछ इस प्रकार से एक सीधी रेखा जाती है जो हमारी मुख्य अक्ष होती है, यानी कि प्रिंसिपल एक्सेस होती है। मैंने बताया था यहाँ कर्वेचर होगा, यहाँ फोकस होगा और यहाँ पर पोल होगा। तो ये है हमारा कर्वेचर, ये है हमारा फोकस और ये है हमारा पोल। हमने जाना था, है ना, याद करिए मैंने आपको टेबल की हेल्प से, ये तो मैं आपको आरेख में बता रही हूँ, तो अभी केवल सुनेंगे आप। मैंने आपको टेबल उस सारणी नौ दशमलव एक में बताया था कि अगर वस्तु बेटा कहाँ पर रखी हो, सो हमने जाना था कि अरे भाई वस्तु अगर इन्फिनिटी अनंत पर रखी होती है सो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है। अगर ये वक्रता केंद्र के पहले बनती है, परे होती है, तो प्रतिबिंब कहाँ बनता है। अगर ये वक्रता केंद्र पर होगी तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में होगी तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर होगी तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, और फोकस और पोल पर होगी तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। क्या आप सभी को ये कहानी याद आ रही है? मैंने ऐसे ड्रॉ करके तो बाद में बताया था, लेकिन उस टेबल में हमने ये चीज़ देखी थी कि भैया अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब हमने देखा था कि सारी कंडीशन में रियल था, लेकिन एक में वर्चुअल यानी कि आभासी था। सारी कंडीशन में हमने जाना था कि नहीं जाना था कि भैया वस्तु का प्रतिबिंब अवतल दर्पण में उल्टा भी बन रहा था, सीधा भी बन रहा था। ये सारी चीज़ें बेटा मैंने आपको सारणी 9.1 में ऑलरेडी करवा कर रखी है। सो यहाँ पर उसी को ध्यान में रखते हुए कह रहे हैं कि सारणी 9.1 में दर्शाई गई बिंब की प्रत्येक बिंब बोले तो बेटा उस वस्तु की बिंब बोले तो बेटा उस वस्तु की प्रत्येक स्थिति के लिए स्वच्छ किरण आरेख खींचने को कह रहे हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, ये काम तो आपका हो गया, और वो किरण आरेख कैसे खींचेंगे आप, तो वो भी मैंने आपको कहाँ पर सिखाया था, जब मैंने अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसे बनता है वो वाली कहानी आपको बताई थी। तो याद करिए हुआ था कि नहीं हुआ था। बस आप ध्यान से सुनिएगा, तो आपको ये बनाना है, है ना, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि मैं ये सब बता चुकी हूँ तो मैं आपको बता रही हूँ कि इसमें होगा क्या। प्रतिबिंब का स्थान निर्धारित करने के लिए आप पूर्व अनुच्छेद में वर्णित कोई दो किरणें ले सकते हैं, वो भी मैं बता चुकी हूँ। और बिना दो किरणों के आप आरेख बना ही नहीं सकते हैं, ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं। किरणों की, दो किरणों की बिना आप आरेख नहीं बना पाओगे, इसकी हमें आवश्यकता होगी ही होगी। आप ऐसा नहीं बोल सकते हो कि भैया ये है हमारा अवतल दर्पण, प्रकाश की किरण ऐसे आई, एक और किरण की तो आवश्यकता होगी, कहाँ जा रही है, ऊपर नीचे, ऊपर तो खैर नहीं जाएगी, लेकिन कहाँ जा रही है, कितना जा रही है, किस तरफ ज़्यादा मुड़ रही है, सब कैसे पता चलेगा। सो इसके लिए हमें दो किरण आरेख की आवश्यकता होगी, किरणों की आवश्यकता होगी। सो प्रतिबिंब का स्थान एक्चुअली में निर्धारित करने के लिए आप पूर्व अनुच्छेद में वर्णित कोई दो किरणें ले सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है।
अपने चित्रों की तुलना चित्र 9.7 में दिए गए चित्रों से कीजिए। अब एक बात, आपको 9.1 जो टेबल था उसमें मैंने आपकी सहूलियत के लिए उसको सीधे अवतल दर्पण से एक्सप्लेन किया था ताकि आपको समझ में आ जाए। सो ध्यान से सुनिएगा बेटा, अगर हम बात करते हैं उस टेबल के बारे में, सो उस टेबल को लेकर सबसे पहले आपको बोला जा रहा है, क्योंकि एक्टिविटी आपकी है ना, तो आपसे कह रहे हैं कि भैया पहले तो इसका बिल्कुल डायग्राम बनाकर बताइए कि अगर वस्तु अनंत पर होगी तो प्रतिबिंब कैसा कैसा होगा, कहाँ बनेगा, छोटा बड़ा आभासी, इस प्रकार से बताना है, वास्तविक सब, है ना। फिर हमसे कह रहे हैं कि अब आपको जो चित्र दिए थे ना बेटा 9.7, जो मैंने आपको बताया था ना कि अवतल दर्पण में प्रतिबिंब अनंत पर होगा तो इस प्रकार से प्रतिबिंब बनता है, है ना, फोकस पर होगा तो ऐसे बनता है, वक्रता केंद्र पर होगा तो इस प्रकार से सारी चीजें। तो कह रहे हैं कि अपने चित्रों की तुलना हमें चित्र 9.7 में दिए गए चित्रों से करने को कह रहे हैं। बिल्कुल सही कहा है। सो बेटा ये तो अब आपको मुझे कमेंट करके बताना होगा आपने इसका आरेख बनाया या नहीं, और आपने जहां तक है बना ही लिया होगा क्योंकि 99.99% तक मैंने आपको चीज़ें एक्सप्लेन कर दी थी, कुछ भी वहां पर होमवर्क में नहीं दिया था। प्रत्येक दिशा में बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति बतानी है आपको, तुलना करके स्थिति बतानी है और आपको इसका आपेक्षिक साइज का भी वर्णन करना है। अपने परिणामों को सुविधाजनक प्रारूप में सारणीबद्ध तरीके से यहाँ पर बताने को कहा जा रहा है। सो ध्यान से सुनिए, सारणीबद्ध तरीके में तो नहीं, लेकिन आप अगर तुलना करोगे तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि भैया वस्तु की प्रकृति क्या है, स्थिति क्या है और साइज क्या है, जो आपको ऑलमोस्ट चीज़ें सेम ही मिलने वाली हैं। तो ये मेरा एक तरीके से आपको संकेत है। तो आप मुझे क्वेश्चन आंसर करके बताएंगे कि जब हम इनकी तुलना करते हैं, बोल रहे हैं ना कि अपने चित्रों की जो तुलना है, आपने इसके जो चित्र बनाए, आरेख बनाए, उसकी तुलना आपको 9.7 में दिए गए चित्रों से करनी है। अब आप मिलाना, आपने क्या गलती की है, ऐसा तो नहीं कुछ अलग ही चित्र बनाकर आप बैठ गए हो। सो, आपको मिला के मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। छोटी सी हेल्प मैं आपकी कर देती हूँ कि भैया अगर बात आती है अवतल दर्पण की, ठीक है, बस ध्यान रखना उस वाली क्लास में जो जो मैंने बताया था तो आप आराम से कर लोगे। अवतल दर्पण में प्रतिबिंब, तीसरी बार ये चीज बता रही हूँ बेटा, सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है, ध्यान रखना है ना। एक कंडीशन ऐसी है कि अवतल दर्पण में प्रतिबिंब सीधा बनेगा, ठीक है। चाहे आप इस टेबल का ध्यान रखो, चाहे आप इसका ध्यान रखो, चित्र 9.7 में हमें जो सिखाया था, दोनों के तहत एक कंडीशन ऐसी होगी जिसमें सीधा बनेगा, बाकी में उल्टा था। हमने इसी के साथ ये भी जाना था कि अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब है भैया वो वास्तविक तो बनता ही है, लेकिन एक कंडीशन ऐसी होगी जिसमें इसमें प्रतिबिंब आभासी भी होगा।
यानी कि वर्चुअल भी होगा। और एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी, सीधा उल्टा हो गया, वास्तविक आभासी भी हो गया है। जान लिया कि नहीं जान लिया? हमने देख लिया सारी चीज़ें, लेकिन मैम छोटा बनेगा या बड़ा बनेगा बेटा, सारी कंडीशन आ जाएगी, छोटा भी आ जाएगा यहाँ पर बड़ा भी आ जाएगा, सारी कंडीशन होगी जो मैंने आपको दोनों में ही ऑलमोस्ट बताई थी। तो आपका बस एक ही आंसर आपको देना है कि जब आप तुलना करते हो सो आपने जो आरेख बनाया मेरे समझाने पर उसमें और इसमें आपको क्या डिफरेंस मिला, दोनों की तुलना जब आपने की तो तुलना करने पर आपको क्या पता चला, इसका आंसर मुझे आपको देना है, आप मुझे देंगे मतलब, ठीक है। दैट्स इट. आगे आते हैं, अब हम अवतल दर्पणों के उपयोग के बारे में बात करते हैं, ठीक है। और हाँ, इनको ना एक सारणी में, एक टेबल में अरेंज ज़रूर कर लीजिएगा और उसमें बताइएगा कि दोनों में क्या आपको जो है तुलना करने पर क्या पता चला, है ना। सो अपने परिणामों को सुविधाजनक प्रारूप में सारणीबद्ध कीजिए। आपको लग रहा है कि कोई परिवर्तन है जो कि असंभव है, लेकिन अगर आपको लग रहा है तो वो ज़रूर बताइएगा ताकि मैं चेक करूँ क्या करके बैठे हो, है ना। चलिए नेक्स्ट आते हैं अब अगली कहानी की तरफ, हमारे अवतल दर्पण के उपयोग। सो भाई अब क्वेश्चन आपके पेपर में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि मैम अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ कहाँ पर होता है। सो अवतल दर्पणों का जो उपयोग है वो सामान्यतः टॉर्च हो गए, सर्च लाइट हो गई, और वाहनों में जो अग्रदीप होते हैं यानी कि जो हेडलाइट्स होती हैं ना बेटा, वहाँ पर प्रकाश का शक्तिशाली समानांतर किरण पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। जनरली हम क्या बोल सकते हैं, सो हम बोल सकते हैं कि जो हमारा concave mirror होता है, इसका यूज, इसका प्रयोग हम टॉर्च में करते हैं, टॉर्च लाइट जो होती है उसमें, सर्च लाइट में करते हैं, वाहनों के अग्रदीप जो गाड़ियों में आगे नहीं लगी होती हैं हेडलाइट्स, वहां पर करते हैं, और प्र-, इसमें प्रकाश का शक्तिशाली समानांतर किरण पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। इसी के साथ और कहाँ पर करते हैं, सो चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए शेविंग दर्पणों के रूप में भी, यानी शेविंग मिरर्स में किसका यूज किया जाता है, सो अवतल दर्पण का होता है। बेटा जब भी आप क्लास टेंथ में previous year question paper solve करेंगे, इनमें से बेटा कहीं ना कहीं से कोई ना कोई क्वेश्चन निकल कर आएगा, आपको मिलेगा। ओके, दंत विशेषज्ञ अवतल दर्पणों का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करते हैं। सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए बड़े अवतल दर्पणों का उपयोग किया जाता है। क्या बोल रहे हैं कि दंत विशेषज्ञ अवतल दर्पणों का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करते हैं। बिल्कुल सही कहा है, जो डेंटिस्ट होते हैं ना, वो इनका यूज बेसिकली हमारे जो मरीज होते हैं उनके दांतों का बड़ी सी इमेज देखने के लिए करते हैं। सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए बड़े अवतल दर्पणों का उपयोग किया जाता है। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए, तो आई थिंक आपको पूरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। पूरी बात मैंने आपको जो समझाई है।
नेक्स्ट आते हैं उत्तल दर्पणों का प्रतिबिंब बनाना। अब बात आती है कि मैम ठीक है, आपने हमें कॉन्केव मिरर का तो पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया है, लेकिन मैम इस कॉन्वेक्स मिरर का क्या करना है? सो बेटा कॉन्केव मिरर के लिए तो आप पहले वाला सेशन, इसके जस्ट पहले वाला देखना, सारी चीज़ें मैंने स्टेप बाय स्टेप वहाँ पर पढ़ाई है और हमने एक्टिविटी की हेल्प से भी उसे अच्छे से जाना। तो आप अगर ये चीज़ जानना चाहते हो तो उसे ज़रूर से ज़रूर देखना, आपको हेल्प मिलेगी, क्योंकि उसके ज़्यादा कंडीशंस थी, ज़्यादा एग्जाम्पल्स थे। जैसे छः कंडीशंस थी वहाँ पर, उत्तल में ऐसा नहीं होगा, उत्तल का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत बड़ा नहीं है, अवतल का बड़ा था, उसमें टाइम भी लगा, हालांकि टाइम इसमें भी लगेगा क्योंकि आपके चैप्टर के बीच के कुछ क्वेश्चंस यहाँ मुझे सॉल्व कराने और ये वाला सेक्शन भी थोड़ा सा बड़ा है, है ना। तो हमने क्या देखा भाई, सारी चीज़ें हमने जान ली थी। अब उत्तल दर्पण के बारे में सुनो, हमने उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनाने के बारे में ऑलरेडी स्टडी कर ली है। अब हम उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनाने के बारे में स्टडी करेंगे। कोई उत्तल दर्पण लेने को बोल रहे हैं, ठीक है, हम ले लेते हैं कॉन्वेक्स मिरर और एक हाथ में हमें पकड़ने को कहा जा रहा है। ओके, हम ऐसा कर लेते हैं। अब आपके सामने आएगी एक प्यारी सी एक्टिविटी। दूसरे हाथ में एक सीढ़ी सीधी खड़ी पेंसिल पकड़ी है। पहले हमसे क्या बोल रहे हैं, हमसे बोला कि एक हाथ में क्या लीजिए आप, कॉनके कॉन्वेक्स मिरर लीजिए और एक हाथ में सीधी खड़ी पेंसिल पकड़िए। अब ध्यान से सुनना है ना, हालांकि इसका आंसर अभी दे पाना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, कॉन्सेप्ट ही नहीं पता है। सेम यही कंडीशन अवतल में हुई थी, तो इसके भी मैं पहले कॉन्सेप्ट ही बताऊंगी, फिर आप खुद ही आंसर दोगे इसका, ठीक है। आप क्या कह रहे हैं, एक हाथ में कॉन्वेक्स मिरर ले लिया और एक हाथ में क्या बोल रहे हैं, सीधी पेंसिल पकड़िए, खड़ी पेंसिल पकड़िए। दर्पण में पेंसिल का प्रतिबिंब देखिए। अब हम दर्पण में कॉन्वेक्स मिरर के कॉन्वेक्स मिरर में अगर उस पेंसिल को देखते हैं तो हमें बोल रहे हैं कि प्रतिबिंब देखिए, प्रतिबिंब सीधा है या फिर उल्टा है, क्या ये छोटा है अथवा विवर्धित बोले तो बेटा बड़ा है। लेकिन एक बात बताओ, ये आपको पता कैसे चलेगा कि जो इमेज है वो इरेक्ट यानी कि सीधी है? क्या बोल रहे हैं, इमेज जो है वो इरेक्ट यानी कि सीधी है या फिर इन्वर्टेड है, इमेज छोटी बनेगी या फिर बड़ी? इसके लिए तो आपको पहले सीखना पड़ेगा ना, जैसे हमने अवतल में सीखा था सेम वैसे ही मैं आपको अभी उत्तल में सिखाने जा रही हूँ। अब सुनो, पेंसिल को फिर क्या कह रहे हैं कि हमारे हाथ में जो दर्पण था कॉन्केव कॉन्वेक्स मिरर था, हमने यहाँ पर पेंसिल ली। अब कह रहे हैं कि भैया पेंसिल को धीरे धीरे दर्पण से दूर लेके जाओ। अभी पहले हमारे सामने थी, अब धीरे धीरे क्या करना है, इसको दर्पण से ऐसे दूर लेके जाने को बोल रहे हैं। अब बोल रहे हैं कि अब की कंडीशन बताओ, क्या प्रतिबिंब छोटा होता जाता है या फिर बड़ा होता है? जो इमेज बन रही है उस कॉन्वेक्स मिरर के लिए वो छोटी होगी या बड़ी होगी? तो सुनो, क्रियाकलाप को सावधानी पूर्वक दोहराइए, बताइए कि जब बिंब को दर्पण से दूर ले जाते हैं तो प्रतिबिंब फोकस के निकट आता है अथवा उससे और दूर चला जाता है। सो भाई देखो, बिना पढ़े तो बेटा ये चीज़ें बनने ही नहीं वाली हैं, लेकिन अब आपकी एनसीईआरटी में दी है तो कर तो कुछ सकते नहीं है, लेकिन एक काम कर सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल यहाँ चीज़ें रटाने नहीं जा रही हूँ, कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। चलिए सुनते हैं, समझते हैं, और वो यहाँ से आपका शुरू होगा, ठीक है। जब मैं ये पूरी दोनों कंडीशन समझा दूंगी ना आपको, फिर मैं आपको बोलूंगी कि भाई आंसर दो, आप बिल्कुल शायद से मुझे आंसर दे दोगे, ठीक है। इसी बात पे भाई पहले तो मुझे कमेंट करके बता दो कि यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया है, जितना भी पढ़ाया है सब अच्छे से समझ में आ गया ना। ओके, नाउ अब हम क्या करने जा रहे हैं, उत्तल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की स्टडी करने के लिए हम बिंब की दो स्थितियों पर विचार करते हैं। बिल्कुल दो ही स्थितियां हैं इसकी बेटा। अवतल दर्पण में छह कंडीशन हमने देखी थी, इसमें हम केवल दो ही कंडीशन देख सकते हैं जो कि आपके सामने है। अभी बताऊंगी क्या हमने क्या देखा। और हाँ, बिंब बोले तो अगेन मैं बात कर देती हूँ किसकी, ऑब्जेक्ट की, है ना। तो हमसे बोल रहे हैं कि आ, क्या कहा, हाँ, उत्तल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का अध्ययन करने के लिए हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट की दो स्थितियों पर विचार करते हैं। पहली स्थिति में बिंब यानी वस्तु अनंत दूरी पर है, ठीक है। ये है हमारा कौन सा दर्पण बेटा, सो ये है हमारा उत्तल दर्पण जिसे हम कॉन्वेक्स मिरर कहते हैं। हमने देखा कि ये जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर है ना, ये जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर है, हमने देखा कि इसका ये है बेटा पोल, जो कि कल मैंने आपको बताया था, ध्रुव है, ये हमारा बेटा फोकस है और ये हमारा क्या है, कर्वेचर है। आप एक बात खुद नोटिस करो कि प्रकाश की किरणें कॉन्वेक्स में क्या करती हैं। तो मैम ने क्या बताया था बेटा, ये होता ऐसे है, और हमने जाना था कि ये यहाँ से पॉलिश होगा, और मैम ने आपको क्या बताया था, प्रकाश की किरण ऐसे आती हैं, डाइवर्ज हो जाती हैं। यस और नो। मैम ने आपको इसमें ये भी बताया था कि सुनो, ये होगा पोल, ये होगा फोकस, ये होगा कर्वेचर, हाँ या ना। फिर मैम ने बताया था यहाँ से ये क्या जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष। तो वही सारी चीजें यहाँ पर नोटिस करो। अब हमने देखा कि भाई वस्तु यहाँ तो रखा नहीं सकती है, तो कहाँ रखाएगी, दर्पण के इस साइड। हमारी पहले कंडीशन में वस्तु देखो भाई, वो कहाँ कहाँ रख पाओगे, कोई ऑप्शन ही नहीं, दो ही जगह होगी। या तो ये वस्तु होगी इन्फिनिटी अनंत पर, या तो ये क्या होगी, पोल के परे होगी। हमने क्या बोला कि या तो ये इन्फिनिटी पर होगी या तो फिर ये इसके भी परे हो जाएगी। समझे कि नहीं समझे? तो हमने जाना कि अगर वस्तु कहाँ पर होती है, इन्फिनिटी यानी कि अनंत पर। उत्तल दर्पण के यही दो कॉन्सेप्ट हैं बेटा, यही दो तरीके हैं जहां पहले हम जानेंगे कि अगर दर्पण कौन सा है, उत्तल, यानी कि मिरर कौन सा है, कॉन्वेक्स, और अगर कोई इमेज जो है भैया वो कोई वस्तु जो है ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा है, सो मैम प्रतिबिंब कैसे बनेगा? तो सुनो, हमने क्या देखा, इससे प्रकाश की किरण ऐसे आई, आपको भी पता है डाइवर्ज होगी, ऐसे आई तो ये डाइवर्ज होगी, ये तो ऐसे आई और ऐसे जाएगी, लेकिन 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 हमने क्या देखा कि ये ऐसे आई डाइवर्ज हो गई, ये ऐसी आई और ये डाइवर्ज हो गई। मुझे एक बात बताओ, हमने देखा कि ये यहाँ पर एक पॉइंट पर आती हुई हमें क्या हो रही है प्रतीत, यानी कि ये हमें फोकस यानी कि बिंदु पर, फोकस बिंदु पर मिलती हुई हो रही है प्रतीत। यानी मैं क्या कह सकती हूँ बेटा, तो मैं ये कह सकती हूँ कि अगर हमारा जो वस्तु है उत्तल दर्पण में, अगर हमारी वस्तु इन्फिनिटी यानी कि कहाँ पर होती है बेटा, अनंत पर होती है, तो सुनो सुनो सुनो, वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, ऑब्वियस सी बात है फोकस पर बनेगा। कहाँ बन रहा है, अभी बताया मैंने, कहाँ बन रहा है, फोकस पर बन रहा है। लेकिन एक बात बताओ, दर्पण के आगे बनेगा या दर्पण के पीछे बनेगा? सो ऑब्वियस सी बात है भैया, दर्पण के पीछे बनेगा। दर्पण का आगे का हिस्सा ये होगा, दर्पण के पीछे का हिस्सा ये होगा। सो उत्तल दर्पण में अगर वस्तु कहाँ पर होती है, अनंत पर होती है, सो वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, फोकस पर बनता हुआ प्रतीत होगा। अब बात आती है कि मैम रियल या वर्चुअल, अगर इसके पहले बनती प्रतिबिंब तो हम रियल बोल देते, लेकिन यहाँ हमें ये बनता हुआ प्रतीत हो रहा है तो हम क्या बोलेंगे कि भैया ये हमें क्या देगा, आभासी प्रतिबिंब देगा। वस्तु उतनी बड़ी थी, उसका प्रतिबिंब बहुत छोटा बना है बेटा, बिंदु आकार का बना है। कैसा बना है, बहुत छोटा बिंदु आकार का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। प्रतिबिंब का साइज पूछ रहे हैं, इमेज का साइज पूछ रहे हैं, तो बता देना कि अत्यधिक छोटा होगा, या हम क्या बोल सकते हैं, बिंदु के आकार का। डन। उस दूसरी चीज की भाई सीधी बनेगी वस्तु का प्रतिबिंब, आभासी लिखा है यहाँ पर। सो बेटा ध्यान से सुनो, ये जो वर्ड है आभासी, एक्चुअली मैं आपके एनसीईआरटी में भी ऐसा था, बट मैं करेक्ट करके बता देती हूँ, वो आभासी होता है। सो हमारा कॉन्सेप्ट यहाँ पर होता है डन। अगर वस्तु इन्फिनिटी अनंत पर होगी, सो हमने देखा कि वस्तु की स्थिति होगी फोकस दर्पण के पीछे, और हमने जाना कि अत्यधिक छोटा वस्तु का आकार होगा, वस्तु बड़ी थी आकार छोटा, देख के समझ में आए ना। और हमने देखा कि आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनेगा, यानी वर्चुअल और इरेक्ट इमेज इसकी बनेगी। अब दूसरी कंडीशन की तरफ आते हैं हम, और वो क्या है कि अब वस्तु कहाँ पर रखी है भैया, इन्फिनिटी और पोल के बीच ही होगी, इसके काफी पहले दिख रही है कि नहीं दिख रही है, तो हम क्या बोलेंगे अब दूसरी कंडीशन और आखिरी, दो ही कंडीशन यहाँ पर बनती है। सो अब वस्तु अनंत और पोल के बीच में है, यानी कि इन्फिनिटी पोल के बीच में है, अनंत और ध्रुव के बीच में है। मैम अब क्या होगा, तो सुनो, जब ये यहाँ हो गई, एक प्रकाश की किरण ऐसे आई, ये डाइवर्ज कर गई, फिर प्रकाश की किरण ये ऐसे आई और ये ऐसे चली गई। तो सुनो, ये यहाँ से हमें जाती हुई क्या होगी प्रतीत, और ये हमें यहाँ से जाती हुई क्या होगी प्रतीत होगी। क्या ये कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या?
एक चीज़ और, हमने क्या देखा कि वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो किन के बीच में बनेगा? तो सुनो सुनो सुनो, हमने जाना कि ये पोल और फोकस के बीच में बनेगा और दर्पण के पीछे। अगेन सेम कॉन्सेप्ट, ये दर्पण के पीछे जाएगा और भाई छोटा बन रहा है, इतनी बड़ी इमेज थी, छोटा सा प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है। अगेन क्या है, सीधा होगा और आभासी ही होगा क्योंकि बनता हुआ प्रतीत हुआ है। सो यस, आभासी प्रतिबिंब होगा और सीधा होगा। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? देखो अब वो एक्टिविटी तो हमें दे दी और हमें अभी तक तो हमने कॉन्सेप्ट ही नहीं पढ़ा था, तो वो आपको कैसे बनती, अब बनेगी वो एक्टिविटी आपको, क्योंकि आपको पता चल गया है कि अगर दर्पण कैसा है, उत्तल है। तो आपको एक चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि भैया अगर दर्पण कैसा होता है, उत्तल होता है, तो वस्तु का प्रतिबिंब आभासी ही बनेगा और सीधा बनेगा। समझे कि नहीं समझे कि वस्तु का प्रतिबिंब आभासी बनेगा, सीधा बनेगा। ये दो कहानी जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरी कहानी, वो वस्तु से छोटा ही बनेगा, बड़ा नहीं बन सकता है। दोनों ही कंडीशन देख लो, वहां पर जब वस्तु अनंत पे थी तो इसने बिंदु आकार दिया, यहाँ पर वस्तु जब अनंत और पोल के बीच में थी तो इसने वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाया। तो हमारी एक चीज़ तो बेटा यहाँ पर कंफर्म है जो मैंने आपको पहले भी पढ़ाई है और मैं तीसरी बार बताने जा रही हूँ कि अगर दर्पण उत्तल है यानी कॉन्वेक्स मिरर है, सो ध्यान रखना कि वस्तु का प्रतिबिंब कैसा होगा, सीधा ही होगा। वस्तु का प्रतिबिंब जो बनेगा वो वस्तु से छोटा ही बनेगा एंड वेरी इंपॉर्टेंट कैसा बनेगा, आभासी बनेगा। समझे कि नहीं समझे? कैसा बनेगा, आभासी बनेगा। वस्तु अगर इसके पास बोल सकते हैं फिर भी है तो इसने वस्तु का प्रतिबिंब छोटा बनाया है, लेकिन वस्तु और दूर चली गई तो वो बिंदु आकार में आ गई। तो जैसे जैसे ध्रुव से दूरी इसकी बढ़ती जाएगी वस्तु का जो आकार है वो और छोटा होता जाएगा। जैसे ये फिर भी पोल और अनंत के बीच में था तो इसने एक छोटी सी इमेज बनाई थी, लेकिन अब दूसरी कंडीशन, अगर मान लो इसे हम और दूर कर देंगे तो वस्तु का प्रतिबिंब और छोटा होता जाएगा। डन। चलिए अब आते हैं अपनी मेन कहानी की तरफ। सो मैं आशा करती हूँ कि जहाँ तक है आपको अच्छे समझ में तो आ ही गया होगा। बस बेटा कमेंट करके बताते चलिएगा, जितना भी बोल रही हूँ वो सब यहाँ पर छप रहा है, हाँ या ना, ठीक है। और हाँ, अपने दोस्तों के लिंक भी शेयर करते चला करो, उनको भी इन्फॉर्म किया करो, उनको इन्फॉर्मेशन दिया करो कि भाई मैम की जो क्लास है वो आ चुकी है, जहां पर मैम ने गोलीय दर्पण की पूरी एक्टिविटी जो रिमेनिंग थी वो करवाई है और जो बचा हुआ भाग था वो मैम ने करवा दिया। आज हम दर्पण सूत्र भी पढ़ेंगे, आज हम आवर्धन मैग्निफिकेशन के बारे में भी जानेंगे। ओके, सो नाउ नेक्स्ट आते हैं हमारी एक्टिविटी नौ दशमलव पाँच की तरफ। हमने क्या देखा था, हमने एक हाथ में क्या बोल रहे थे, उत्तल दर्पण लीजिए, दूसरे हाथ में एक सीधी आ, खड़ी पेंसिल लेने को कहा था। ठीक है भाई, अब एक्टिविटी बनेगी हमसे, दर्पण में पेंसिल का प्रतिबिंब देखें तो हाँ हम कहेंगे कि दर्पण में अगर हम पेंसिल का प्रतिबिंब देखते हैं तो प्रतिबिंब सीधा है या उल्टा है, बता दो कि ये कैसा मिलेगा भैया, इरेक्ट मिलेगा, सीधा मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमारा दर्पण कैसा है, उत्तल है। पहली कहानी डन। अब बोल रहे हैं क्या ये छोटा है अथवा विवर्धित यानी बड़ा है, तो सीधे बता देना छोटा ही बनेगा। अगर उत्तल दर्पण है, हमने क्या देखा, अगर उत्तल दर्पण है सो वस्तु का प्रतिबिंब कैसा होगा, सो ये इरेक्ट यानी कि सीधा होगा, और कैसा होगा, वस्तु से छोटा होगा। कहानी डन, मिल गया आंसर। कैसे मिल गया? क्योंकि हमने थ्योरी पढ़ ली। कैसे मिल गया? क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट जान लिया। अब आते हैं पेंसिल को धीरे धीरे दर्पण से दूर ले जाओ। ये था हमारा ये, इसको हम धीरे धीरे और दूर लेके जा रहे हैं। मैंने आपको क्या बताया था कि जब इसे दूर लेके जाएंगे तो क्या प्रतिबिंब छोटा होता जाता है या बड़ा? छोटा होता जाता है। सिंपली क्या बोलोगे आप कि भैया वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो छोटा होता जाता है। सो पेंसिल को जब हम दर्पण से धीरे धीरे दूर लेकर जाएंगे, अब ये यहाँ था, ये यहाँ था, जैसे जैसे दूर लेके जाएंगे सो इसकी जो इमेज बनेगी ना वो हमेशा छोटी होती जाएगी। क्रियाकलाप को सावधानी पूर्वक दोहराए, बिल्कुल भाई थोड़ा सा केयरफुल तरीके से इसे करें। बताइए कि जब बिंब को दर्पण से दूर ले जाते हैं, यानी कि जो वस्तु है उसको दर्पण से दूर लेके जाते हैं तो प्रतिबिंब फोकस के निकट आता है अथवा उससे और दूर चला जाता है। ऑब्वियस सी बात है, दूर ही जाएगा ना। अच्छा एक बात बताओ, आपसे कह रहे हैं क्रियाकलाप को सावधानी पूर्वक बता दोहराइए और बताइए कि जब बिंब को दर्पण से भाई दूर लेकर जाते हैं, ये है हमारा दर्पण, ये है हमारी वस्तु, अगर हम इससे इसको दूर लेकर जाएंगे तो फिर क्या होगा? तो ध्यान से सुनो, प्रतिबिंब फोकस के निकट आएगा, प्रतिबिंब जो है, इमेज जो है वो फोकस के निकट आएगी या फिर उससे जो है दूर चली जाएगी। अच्छा एक चीज और, यहाँ इमेज के बारे में बात चल रहे हैं तो देखो दोनों कंडीशन, प्रतिबिंब जो है वो फोकस के निकट आता है या फिर वो उससे दूर चला जाता है। तो सुनो, पहले तो पहली कंडीशन में तो फोकस पर ही बना था, जब वस्तु कैसी थी, दूर। हाँ ये कहानी थोड़ी सी जानने लायक है, है ना। मैंने शायद बोल दिया कि दूर जाएगा, लेकिन ध्यान से सुनो, यहाँ पर बात चल रही है फोकस को लेकर कि ये फोकस के निकट आएगा या दूर। तो हम हमेशा ध्यान रखेंगे कि जब बिंब से, यानी कि वस्तु को दर्पण से दूर लेकर जाया जाएगा, पहले हमारी वस्तु इनके बीच में थी और पहले अब हमारी वस्तु कहाँ है, दूर है। तो हमने देखा कि जब वस्तु अनंत और फोकस के बीच में थी तो फिर ये फोकस और पोल के बीच में रही, लेकिन जब हमने देखा वस्तु जैसे ही दूर गई तो वस्तु का प्रतिबिंब फोकस पर बन गया।
इस आधार पर क्या लगता है आपको आंसर कि जब वस्तु को दूर लेकर गए तो वो जो प्रतिबिंब था फोकस के पास आया दूर। कमेंट करके मुझे आंसर ज़रूर दीजिएगा, अलग ही समझ में आ रहा है बट फिर भी आंसर ज़रूर दीजिएगा। ओके, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, ये वाली चीज़ भी आपको समझा दी है, ठीक है। अभी तक आपने समतल दर्पण, बिल्कुल प्लेन मिरर, आपने concave mirror और कॉन्वेक्स मिरर द्वारा जो प्रतिबिंब बनाने के बारे में अध्ययन किया है, बिल्कुल किया है। इनमें से कौन सा दर्पण किसी बड़े बिंब यानी कि जो ऑब्जेक्ट है यानी कि जो वस्तु है इसका पूरा प्रतिबिंब बनाएगा। आइए एक एक्टिविटी के माध्यम से इसे समझते हैं। चलो भाई, चलो भाई एक एक्टिविटी के माध्यम से हम इस पूरे को समझेंगे। अब बात कुछ ऐसी है कि एक्टिविटी 9.6 हमारे सामने है। इसके पहले बेटा पांच एक्टिविटी हो चुकी हैं और वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। टेंथ क्लास के बच्चों को लगता है कि मैम एक्टिविटी से क्वेश्चंस आते हैं क्या? जी हाँ, बिल्कुल आते हैं, ज़रूर से ज़रूर उन्हें करा करो आप, क्योंकि एक्टिविटी से बाकायदा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो एक्टिविटी 9.6 हमसे क्या बोलती है, तो चलो इसे देखते हैं हम कि हमसे क्या बोलती है। समतल दर्पण में किसी दूरस्थ बिंदु जैसे कोई दूरस्थ पेड़ का प्रतिबिंब देखने को कहा जा रहा है, लेकिन दर्पण कैसा है, समतल। अब यहाँ पर एक छोटे से एग्जाम्पल से हमें क्या करना होगा, तीनों चीज़ों में, चाहे समतल हो चाहे उत्तल हो अवतल, सब में हमें इमेजेस देखना है, देखना है कि इसमें पूरी है किसमें आधी, और भी कहानी पूछिए, चलो जानते हैं, पर पहले प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लें, देन हम आगे बढ़ेंगे। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया है, अब ध्यान से सुनिएगा कि हमसे तीनों कंडीशन में जो जो बोला है वो हम करते हैं कि समतल दर्पण में किसी दूरस्थ दूरस्थ बिंब यानी वस्तु जैसे कोई दूरस्थ पेड़ का प्रतिबिंब अगर हम बोले तो वो देखने को बोल रहे हैं। क्या ये समतल दर्पण में पॉसिबल है? क्या ये प्लेन मिरर में पॉसिबल है कि दूर रखा एक पेड़ जो है वो उसमें पूरा जो है वो दिखाई दे जाए? हमने क्या देखा कि जो प्लेन मिरर होता है उसमें किसी दूरस्थ बिंब यानी कि दूरस्थ वस्तु, जैसे कि मान लेते हैं कि कोई दूर खड़ा कोई पेड़ है, इसकी इमेज हमें देखने को बोल रहे हैं। अब एक बात बताओ, क्या आप पूर्ण लंबाई उसकी फुल लेंथ का प्रतिबिंब देख पाएंगे क्या? प्लेन मिरर में ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी क्या? तो ध्यान से सुनिए, इस कंडीशन में तो ये चीज़ संभव नहीं है। इस कंडीशन में तो ये चीज़ संभव नहीं है, जहां हमने ये देखा है कि समतल दर्पण में किसी दूरस्थ बिंब यानी वस्तु, जैसे कि कोई दूरस्थ पेड़ हो गया, दूर है कोई पेड़ और अगर हम उसका प्रतिबिंब इसमें देखने की कोशिश करते हैं समतल दर्पण में फुल लेंथ के साथ यानी पूरी लंबाई के साथ, तो भैया हम वो नहीं देख पाएंगे। सो आंसर क्या हो जाएगा? नो, हम नहीं देख सकते हैं। सेकंड आते हैं हम विभिन्न साइज के समतल। अब इसमें भी परिवर्तन, अगर हम समतल दर्पण को भी अलग अलग साइज में ले, छोटा बड़ा अलग अलग, सो विभिन्न साइज के साइज के समतल दर्पण लेकर प्रयोग को दोहराइए। क्या आप दर्पण में बिंब का पूरा प्रतिबिंब देख सकते हैं? नो, यहाँ पर भी ये चीज़ संभव नहीं है, इसे भी हम नहीं देख पाएंगे। मैंने क्या बोला है कि अगर हम प्लेन मिरर में अलग अलग साइज का भी दर्पण लेते हैं तब भी हम इसे नहीं देख पाएंगे। क्या ये कहानी समझ में आई? ठीक है, इस क्रियाकलाप को अब सेम हमें कॉनकेव और कॉन्वेक्स दोनों मिरर के साथ करना है। तो पहले मैंने लिया है concave मिरर यानी कि अवतल दर्पण, इसके साथ करते हैं तो क्या ये दर्पण बिंब की पूरी लंबाई का प्रतिबिंब बना पाएगा क्या? तो हमने तो इसे बहुत अच्छे से पढ़ा है, अवतल दर्पण में किन किन कंडीशंस में कैसे कैसे प्रतिबिंब बनते हैं। लेकिन अगर हम फुल लेंथ की अगर बात करेंगे इसकी, तो इसका भी प्रतिबिंब कहाँ पर कॉनकेव मिरर पे नहीं बन पाएगा। इस क्रियाकलाप को अवतल दर्पण के साथ दोहराइए तो हमारा अवतल दर्पण की अगर बात करेंगे, क्या ये दर्पण बिंब की पूरी लंबाई का प्रतिबिंब बना सकेगा जहां कोई पेड़ जो है वो दूरी पर है? सो हमारा आंसर क्या होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, पूरी लंबाई का प्रतिबिंब ये नहीं बना पाएगा। कौन? अवतल दर्पण। आपको भी पता है ना कि जब वस्तु अनंत पर रखी रहती है तो इसका प्रतिबिंब फोकस पर बिंदु आकार का बनता है, है कि नहीं है? हमने ये भी देखा है कि जैसे जैसे ये पास आता जाता रहे और ये भी यहाँ पर बढ़ता जाता है और अंत में एक ऐसी कंडीशन आती है कि वस्तु इसका जो प्रतिबिंब है वो आभासी भी बनता है, यानी इसमें तो ये चीज़ संभव है ही नहीं। तो हमने देखा ठीक है भाई अवतल दर्पण तो ये नहीं कर पा रहा है, ना ही प्लेन मिरर ने हर कंडीशन में करी। फिर मैम अब एक उत्तल दर्पण लीजिए और इस प्रयोग को दोहराइए, क्या आपको सफलता मिली? सो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर हम उत्तल दर्पण लेते हैं और इस प्रयोग को दोहराते हैं, सो यस यहाँ पर ये चीज़ पॉसिबल है। क्या बोला जा रहा है कि अगर हम उत्तल दर्पण को लेते हैं और अगर हम इस प्रोसेस को दोहराते हैं, एक दूरस्थ पेड़ का अगर हम प्रतिबिंब इसमें देखना चाहते हैं तो यस इसमें हमें उसकी जो इमेज है वो दिखाई देगी, लेकिन ऊपर के दो कंडीशन में दिखाई नहीं देगी। ये केवल और केवल किसमें दिखाई देगी? जब हमारा जो मिरर कौन सा होगा, सो वो होगा कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, तो इस कंडीशन में हम वस्तु का जो है इमेज प्रॉपर तरीके से देख सकेंगे। ठीक है, सो आगे बढ़ते हैं। ये हो गई यहाँ पर आपकी एक्टिविटी डन। और सुनो, आप एक छोटे उत्तल दर्पण में किसी ऊंचे भवन, पेड़ का पूर्ण लंबाई का प्रतिबिंब देख सकते हैं। बिल्कुल सही बोला है कि अगर हम एक छोटे उत्तल दर्पण की बात करते हैं, किसकी? छोटे उत्तल दर्पण की, यानी कि कॉन्वेक्स मिरर की, तो इसमें हम ऊंचे ऊंचे जो भवन होते हैं वो भी और पेड़ की जो पूरी लंबाई है इनकी इमेज आराम से देख सकते हैं, लेकिन ये प्लेन और कॉन्केव में हमने नहीं देखी। आगरा, अच्छा अब कुछ और चीज़ें जानो, जैसे आगरा किले की एक दीवार में ऐसा ही एक दर्पण ताजमहल की ओर भी लगा हुआ है। यदि आप कभी गए होंगे तो अगर आपने वो देखा होगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि यस मैम हम आगरा गए थे और आगरा में हमने ये चीज़ देखी हुई है। तो सुनो, आगरा किले की एक दीवार में ऐसा ही एक दर्पण ताजमहल की ओर भी लगा हुआ है। यदि आप कभी आगरा किला देखने जाएं तो दीवार में लगे इस दर्पण में ताजमहल के पूरे प्रतिबिंब को देखने का आप क्या करें, प्रयास करें। तो सुनो, मकबरे को स्पष्टता देखने के लिए आपको दीवार से सटी हुई छत पर उचित स्थान पर खड़ा होना पड़ेगा और वहां पर भी आप ये एक्टिविटी कर कर देख सकते हैं और आपको वहां पर इसका रिजल्ट मिल जाएगा, है ना। तो आगरा किले की एक दीवार में ऐसा ही एक दर्पण ताजमहल की ओर भी लगा है। यदि आप कभी आगरा किला देखने जाएं तो इसे वहां पर ज़रूर दोहराइएगा, जहां पर दीवार में लगे इस दर्पण में ताजमहल के पूरे प्रतिबिंब को देखने का प्रयास किया गया है और जो जो कि संभव भी है। और मकबरे को स्पष्टता देखने के लिए आपको दीवार से सटी हुई छत पर उचित स्थान पर खड़ा होना पड़ेगा। ओके, चलिए अब आते हैं भाई कि मैम ये उत्तल दर्पण का यूज़ जो है, मैम ये उत्तल दर्पण यानी कि जो कॉन्वेक्स मिरर है हमारा, इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। सो ध्यान से सुनेंगे, उत्तल दर्पणों का उपयोग जनरली सामान्यतः वाहनों के पश्च दृश्य दर्पणों के रूप में किया जाता है, ठीक है ना। कहाँ पर किया जाता है? जो भैया वाहन होते हैं उनमें हम पश्च दृश्य, पीछे का दृश्य देखने के लिए जनरली किसका यूज़ करते हैं? सो हम उत्तल दर्पण कॉन्वेक्स मिरर का करते हैं। ये दर्पण वाहन के पार्श्व साइड यानी कि जो साइड होते हैं वहाँ पर लगे होते हैं और इनमें ड्राइवर अपने पीछे के वाहन को देख सकते हैं जिससे वे सुरक्षित रूप से वाहन चला सके। जनरली ऐसा होता है कि हम गाड़ी चलाते हैं, अभी तो आप लोग छोटे हो, आपका लाइसेंस नहीं बना है, अठारह साल से कम के हो आप, अठारह वर्ष से कम उम्र के हो ना, सो आप गाड़ी नहीं चलाइए और जब आपका लाइसेंस बनाएगा तब आप चलाना। तो आप जब भी गाड़ी चलाएंगे ना तो साइड मिरर यहाँ पर होता है, जहाँ पर उस मिरर की हेल्प से हम पीछे आ रहे कोई व्यक्ति अगर आ रहा होगा, मान लीजिए हमें टर्न लेना है, सो पीछे से अगर व्यक्ति आ रहा होगा तो हम उस मिरर में देख के उस व्यक्ति की इमेज को हमें पता चल जाएगा। आ रहा होगा तो दिख जाएगी, नहीं आ रहा होगा नहीं दिखेगी। तो बेसिकली उसका यूज़ हम क्यों करते हैं, ताकि पश्च दृश्य जो है वो हमें दिखे, पीछे का दृश्य हम आसानी से देख सकें। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं, उत्तल दर्पणों को इसलिए भी प्राथमिकता देते हैं क्योंकि ये हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, यद्यपि वह छोटा होता है। ये सच है कि कॉन्वेक्स मिरर इमेज हमेशा सीधी बनाता है लेकिन छोटी बनाता है, ये भी हमने देखा, ठीक है। इनका दृष्टि क्षेत्र भी बहुत अधिक होता है, बिल्कुल सही। इनके दृष्टि क्षेत्र की बात करें, देखने का जो क्षेत्र है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि ये बाहर की ओर वक्रित होते हैं। कैसा होता है उत्तल दर्पण, तो आपको भी पता है कि ये कुछ इस प्रकार से होता है और हमें पता है कि ये वाला सेक्शन इसका कैसा होता है, पॉलिश होता है। अब अतः समतल दर्पण की तुलना में उत्तल दर्पण ड्राइवर को अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देखने में समर्थ बनाता है, तो ड्राइवर के लिए कहीं ना कहीं आसान हो जाता है। इसीलिए जो ड्राइवर है वो बेसिकली कॉन्वेक्स मिरर का ही प्रयोग करता है। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पर होता है हमारा मेन पॉइंट फाइनली कंप्लीट। अब कुछ डिफिकल्ट चीज़ों की तरफ और बढ़ते हैं, डिफिकल्ट नहीं है, आसान है, इंटरेस्टिंग है, इसे मैं थोड़ा अलग तरीके से भी अभी आपको पढ़ाऊंगी। अब ध्यान से देखिएगा, दर्पण, गोलीय दर्पणों द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी। देखो भाई, आपके पेपर में आते हैं इनके न्यूमेरिकल्स। चिन्ह परिपाटी अगर पता ही नहीं होगी कहाँ पॉजिटिव कहाँ नेगेटिव, तो फिर तो गए हम काम से। सो, बहुत ध्यान से, बिल्कुल शांति से यही सोचकर पढ़ना कि हमें कुछ भी नहीं पता है और अब पता चलेगा क्योंकि मैम हमें बताने जा रहे हैं। सो, बात कुछ इस प्रकार से है, गोलीय दर्पणों द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी। गोलीय दर्पणों द्वारा प्रकाश के परावर्तन पर विचार करते समय हम एक निश्चित चिन्ह परिपाटी का पालन करेंगे, जिसे नई कार्तिकीय चिन्ह परिपाटी भी कहते हैं।
इस चिन्ह परिपाटी या इस परिपाटी में दर्पण के ध्रुव यानी पोल की अगर मैं बात करूं, जो कि चित्र 9.9 की अगर बात करें, इसको मूल बिंदु मानते हैं। सो ये रहा हमारा दर्पण, है ना। हमने देखा कि इसका ये वाला जो पॉइंट है, ये पोल ही इसका क्या होगा, मूल बिंदु होगा, बिल्कुल बेसिक वाला पॉइंट जिसे हम बोल सकते हैं। और दर्पण के मुख्य अक्ष को निर्देशांक पद्धति का एक्स अक्ष, ये हमारा क्या हो जाएगा, पूरा एक्स अक्ष होगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? ये हमारा पूरा क्या है, सो ये हमारा पूरा एक्स अक्ष है, ठीक है ना, एक्स से लेकर एक्स डैश तक। कोई कंफ्यूजन? हमने क्या देखा, हम यहाँ पर चिन्ह परिपाटी के बारे में जान रहे हैं, जिसके लिए मैम ने आपको बताया कि भैया यहाँ पर इस परिपाटी में दर्पण के ध्रुव यानी पोल की अगर बात करेंगे तो इसको हम मूल बिंदु मानते हैं। कौन सा बिंदु? मूल बिंदु मानते हैं, ठीक है। आप सुनो, गोलीय दर्पणों के लिए नई कार्तिकीय चिन्ह परिपाटी होता क्या है ना बेटा, सो, होता यह है कि हमने देखा कि भैया देखो प्रकाश की किरण ऐसे आती है और वो क्या होती हैं, कन्वर्ज होती हैं, लेकिन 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 ध्यान से सुनिएगा, ये तो हमारी आपतित प्रकाश की दिशा है और आपको पता है ये हमारी परावर्तित प्रकाश की दिशा है, हाँ या ना भैया, ये तो रिफ्लेक्ट ही होगी ना इससे। सो ध्यान से सुनिएगा, अगर हम बात करें बाई ओर की ये डिस्टेंस की, हमेशा ध्यान रखना ये नेगेटिव होगा। अब बात करते हैं हम दाईं ओर दर्पण के इस साइड दाईं ओर के डिस्टेंस की, हमेशा ध्यान रखना ये पॉजिटिव होगा। समझे कि नहीं समझे? ये वाला सेक्शन नेगेटिव, ये पॉजिटिव। ओके, हमने बनाया ये कुछ ऐसे, तो सुनो, हमने बनाया ये कुछ ऐसे, ये वाला हिस्सा नेगेटिव तो ये वाला हिस्सा पॉजिटिव। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? अब आते हैं ऊंचाई ऊपर की ओर। देखो भैया एनसीईआरटी में ये ऐसा था, एक ही बार और करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। सो हमने देखा ऊपर की अगर जाएगा तो भैया प्लस चिन्ह होगा, और अगर नीचे की ओर आएगा ना बेटा हमेशा तो माइनस चिन्ह होगा, है ना। नीचे की ओर आएगा तो हमेशा कैसा होगा, माइनस चिन्ह होगा। हमने देखा ऊंचाई नीचे की ओर, ऊंचाई ऊपर की ओर, ऊपर की ओर कैसा जाएगा पॉजिटिव, नीचे की ओर आएगा नेगेटिव, वहीं बाई ओर जाएगा तो नेगेटिव, और चिन्ह अगर दाई ओर है तो जाएगा पॉजिटिव। ये सब डिपेंड करेगा कंडीशन के ऊपर, मिरर के ऊपर। ये हम गोलीय दर्पणों द्वारा चिन्ह परिपाटी को समझ रहे हैं। तो ये समझ में आ गया, हमने जान लिया भैया दाईं ओर की दूरी पॉजिटिव और बाईं ओर की नेगेटिव। हमने जान लिया कि अगर हम ऊंचाई ऊपर की ओर बात करेंगे पॉजिटिव, लेकिन ऊंचाई नीचे की ओर बात करेंगे तो ये नेगेटिव होगा। दैट्स इट. अभी रुकना, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, अभी पूरा नहीं हुआ है। और समझते हैं, ये चिन्ह परिपाटी निम्नलिखित प्रकार की है, तो बिल्कुल कई प्रकार की है, जैसे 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 बिंब सदैव, बिंब बोले तो बेटा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट सदैव दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है, बिल्कुल सही कहा है, दर्पण के इस साइड ही मिलेगा आपको हमेशा ऑब्जेक्ट, उस साइड नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो हमने देखा कि दर्पण के इस साइड हमें क्या मिला, ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसका अर्थ है कि दर्पण पर बिंब से प्रकाश जो है, यानी वस्तु से प्रकाश बाईं ओर से ही आपतित होगा, बिल्कुल सही कहा है, बाईं ओर से ही आपतित होगा। मुख्य अक्ष के समांतर सभी दूरियां दर्पण के ध्रुव से मापी जाती हैं, बिल्कुल यहीं से ही हम इसे मापेंगे। और मूल बिंदु के दाईं ओर, दाईं ओर बोले तो बेटा इस वाले सेक्शन को प्लस एक्स अक्ष के अनुदिश मापी गई सभी दूरियां कैसी हैं, धनात्मक, पॉजिटिव। हाँ जी, हमने देख लिया, हमने देख लिया कि एक्स अक्ष के जैसे मूल बिंदु के दाईं ओर मापी गई सभी दूरियां धनात्मक है, जबकि मूल बिंदु के, जबकि अगर हम बात करते हैं मूल बिंदु के बाईं ओर, इस सेक्शन में क्या होंगी नेगेटिव, इस सेक्शन में क्या होंगी पॉजिटिव, दाईं ओर पॉजिटिव, बाईं ओर नेगेटिव। क्लियर? तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया है। ओके, मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर मापी जाने वाली जो दूरियां हैं वो धनात्मक होंगी, बिल्कुल सही कहा, ऊपर की ओर कैसा होगा, धनात्मक। और मुख्य अक्ष के लंबवत तथा नीचे की ओर वाई अक्ष के अनुदिश अगर हम बात करेंगे यहाँ नीचे की ओर, तो ये कैसा होगा भैया, सो ये ऋणात्मक, ठीक है ना, ये ऋणात्मक का ही यहाँ पर साइन है और ये यहाँ पर धनात्मक का साइन है। तो ये मापे जाने वाली दूरियां जो है वो यहाँ पर नेगेटिव होंगी। ऊपर वर्णित नई कार्तिकीय चिन्ह परिपाटी आपके संदर्भ के लिए चित्र 9.9 में भी दर्शाई गई है, बिल्कुल सही कहा है। और ये चिन्ह परिपाटी दर्पण का सूत्र प्राप्त करने, मिरर फॉर्मूला है ना, प्राप्त करने और संबंधित आंकिक प्रश्नों को हल करने के लिए प्रयुक्त की गई है। अब आगे आपको कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस मिलेंगे, वहां पर जब कंडीशंस आएंगी तो हम इन्हीं के आधार पर प्लस माइनस वहां पर करेंगे, ठीक है। अगर कंडीशन ये दाईं ओर जाएगी तो प्लस होगा, बाईं ओर जाएगी तो माइनस होगा। दर्पण के इस भाग में ऊंचाई की बात होगी, हाइट की बात होगी तो वो प्लस होगा, और अगर बात होगी नीचे, ऊंचाई नीचे की ओर बोलेंगे तो फिर वो माइनस होगा। ओके, चलो दर्पण सूत्र और आवर्धन, चलिए ध्यान से सुने भैया, ये मिरर फॉर्मूला क्या है जिसकी एक्चुअल में हमें हेल्प लेनी है, हमें सहायता लेनी है। तो सुनेंगे, गोलीय दर्पण में इसके ध्रुव से बिंब की जो दूरी है, बिंब की दूरी बोले तो बेटा वस्तु की दूरी और बिंब दूरी यानी यू कहलाती है। वस्तु की दूरी अगर बोलेंगे बिंब की दूरी, सो उसे हम यू से रिप्रेजेंट करेंगे। सुन लो ध्यान से, दर्पण के ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी, सो प्रतिबिंब की दूरी को हम वी से डिनोट करेंगे। आगे आएगा, आगे आएगा। और जब मैं न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊंगी और अगर मैं बोलूंगी कि यहाँ पर है भैया क्या यू, तो आप समझ जाना कि मैं वस्तु की दूरी की बात कर रही हूँ, यानी कि मैं बिंब की दूरी की बात कर रही हूँ। और कहीं पर अगर मैं लिख दूँ वी, तो क्या समझोगे आप कि मैं बात कर रही हूँ किसकी, प्रतिबिंब की दूरी की, ठीक है, ठीक है। चलिए आते हैं, आपको पहले ही ज्ञात है कि ध्रुव से मुख्य फोकस की दूरी फोकस दूरी कहलाती है। आपको याद है मैंने फोकल लेंथ के बारे में बताया था, हाँ मैंने आपको फोकल लेंथ के बारे में बताया था। तो जैसे मान लेते हैं कि भैया ये है हमारा अवतल दर्पण, क्या कर रही है, ध्यान से सुनिएगा। ये है हमारा अवतल दर्पण, जो कि आपको भी पता है यहाँ से क्या होता है, पॉलिश होता है, ठीक है। अब मैं पहले इसमें आपको बता दूं कि हमारी फोकस दूरी कहाँ से कहाँ तक है। तो सुनो सुनो सुनो, ये हमारा जा रहा है ये प्रिंसिपल एक्सिस, और इसी के साथ ये हमारा क्या हो जाएगा, पोल, ये हमारा फोकस, ये हमारा कर्वेचर। हमसे कह रहे हैं क्या कि भैया फोकस दूरी, तो सुनो अगर फोकस दूरी की बात करेंगे सो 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 ये जो पूरी डिस्टेंस होगी ना, यही हमारी क्या होगी, फोकल लेंथ होगी। ये पूरी तो हमारी वक्रता त्रिज्या है, उसकी बात ही नहीं चल रही है, यहाँ पर बात चल रही है फोकल लेंथ, फोकल दूरी की। सो हमने क्या देखा, आपको पहले ही ज्ञात है कि ध्रुव से मुख्य फोकस, ये है ध्रुव और ये है हमारा मुख्य फोकस, तो इसकी दूरी ही फोकस दूरी कहलाती है। इन तीनों राशियों के बीच एक संबंध है जिसे दर्पण सूत्र बिल्कुल सही बोला है। इनके बीच में ही क्या लगता है, दर्पण सूत्र, क्योंकि इनका आपस में क्या है, रिलेशन यानी कि संबंध, और वो सूत्र आपके सामने है। दर्पण सूत्र क्या होता है, सो वन अपॉन में v प्लस वन अपॉन में u is equal to one upon में f। यहाँ पर u क्या हो जाएगा, सो ये होगा बिंब की दूरी यानी वस्तु की दूरी, और v यहाँ पर क्या होगा, सो ये हो जाएगा हमारा प्रतिबिंब की दूरी यानी कि इमेज की दूरी, जो कि सामने है प्रतिबिंब की दूरी v होगी और इसी के साथ वस्तु की दूरी u होगी। डन, समझ रहे हो कि नहीं भाई, सबको समझ में आ रहा है? सो लाइक शेयर करते चलिएंगे, थोड़ा सा वीडियो बड़ा बनेगा तभी मैंने इसे तीन पार्ट में लिया है और पहले ही दिन बता दिया था कि भाई कम में मैं नहीं पढ़ा सकती हूँ, पूरा डिटेल में अच्छे से पढ़ाऊंगी। यही एक रीज़न था कि मैं कह रही थी कि तीन पार्ट में हमारी वीडियो ये जाएगी, ठीक है। अब सुनो, ये संबंध सभी प्रकार के गोलीय दर्पणों के लिए तथा बिंब की सभी स्थितियों के लिए मान्य है। क्या बोल रहे हैं, सभी तरह के गोलीय दर्पण के लिए ये होगा, है ना, और बिंब की सभी स्थितियां यानी वस्तु की जितनी भी स्थितियां सभी के लिए ये मान्य है। प्रश्नों को हल करते समय जब आप दर्पण सूत्र में u, v, f और r, r बोले तो वक्रता त्रिज्या के मान प्रतिस्थापित करें तो आपको नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी का प्रयोग करना होगा। बताऊंगी अभी मैं आपको कैसे, लेकिन सुनेंगे यहाँ पर हमें आवर्धन पढ़ना होगा। लास्ट के दो क्वेश्चन में आपको सब समझ में आएगा। आवर्धन क्या है ये और जान लेते हैं। सुगोलीय दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन एक ऐसा आपेक्षिक विस्तार है जिससे ज्ञात होता है कि कोई प्रतिबिंब यानी कोई इमेज वस्तु की अपेक्षा कितना गुना आवर्धित है। इसे प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई के अनुपात में व्यक्त किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना ये चीज। क्या बोल रहे हैं बेटा कि इसे हम प्रतिबिंब की ऊंचाई और बिंब की ऊंचाई के रूप में क्या करते हैं, के अनुपात के रूप में व्यक्त करते हैं। यदि h की अगर बात करेंगे तो ये बिंब की क्या हो जाएगी, ऊंचाई यानी वस्तु की ऊंचाई होगी, और h डैश की बात करेंगे तो ये इमेज की हाइट हो जाएगी। तो गोलीय दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होगा, so m is equals to ये प्रतिबिंब की ऊंचाई जो कि h डैश, और नीचे क्या होगा, बिंब की ऊंचाई जो कि क्या होगी, h होगी। डन।
अब ये हम फॉर्मूले लगाएंगे, लेकिन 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 ध्यान से सुनिएगा, कंडीशन कई वाली चेंज होगी। आवर्धन एम बिंब दूरी यानी यू तथा प्रतिबिंब की दूरी v से भी संबंधित है, इसे व्यक्त किया जाता है कुछ इस प्रकार से, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर माइनस लगेगा। क्या लगेगा? माइनस। मोस्ट मोस्टली क्या होता है, स्टूडेंट्स फॉर्मूला लगा देते हैं, माइनस भूल जाते हैं, क्वेश्चन का आंसर ही नहीं आ पाएगा, निकालते रह जाना, क्वेश्चन का आंसर आना ही नहीं है। ओके, सो ध्यान दीजिए, बिंब की ऊंचाई धनात्मक ली जाती है क्योंकि बिंब प्रायः मुख्य अक्ष के ऊपर रखा जाता है। अब कुछ पॉइंट यहाँ पर आवर्धन को लेकर समझना है कि बिंब की ऊंचाई जो है वो धनात्मक, ओ भाई क्या सेलेक्ट कर दिया ये, हाँ, धनात्मक ली जाती है क्योंकि जो बिंब है वो प्रायः मुख्य अक्ष के ऊपर रखा जाता है। आभासी प्रतिबिंबों के लिए बिंब की जो ऊंचाई है वो धनात्मक लेनी चाहिए और अगर वास्तविक इमेज है ना, रियल इमेज है ना, तो वो ऋणात्मक लेनी है। आवर्धन के मान में ऋणात्मक चिन्ह से ज्ञात होता है कि प्रतिबिंब रियल है और आवर्धन के मान में धनात्मक चिन्ह से पता चलता है कि जो प्रतिबिंब है भैया वो वर्चुअल यानी कि आभासी है। ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आ सकता है, ये हमको एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। ओके चलिए, so well done, finally finally आ चुके हैं हम अपने मेन पॉइंट की तरफ। सो बात ऐसी है कि उदाहरण 9.1 हमसे क्या कहता है। सो ये है हमारा उदाहरण 9.1। ध्यान से सुनेंगे, किसी ऑटोमोबाइल में पीछे का दृश्य देखने के लिए, किसी ऑटोमोबाइल में पीछे का दृश्य देखने के लिए उपयोग होने वाले उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या आपको यहाँ दी है। यदि एक बस इस दर्पण से 5.00 मीटर की दूरी पर स्थित है, तो आपको यहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति, उसकी प्रकृति और उसका साइज बताना है। पहली बात तो दर्पण कौन सा है, ये रहा हमारा दर्पण जो कि है भैया उत्तल दर्पण। ठीक है, चलो भाई जल्दी से बना देते हैं हम। हमसे कौन सा दर्पण बोला जा रहा है, सो ये रहा हमारा उत्तल दर्पण और उत्तल दर्पण की बात करेंगे सो ये यहाँ से कैसा हो जाएगा बेटा, पॉलिश। ठीक है, अब हमसे क्या बोल रहे हैं तो सुनो, थोड़ा सा इसे नीचे लेकर आते हैं, जगह पड़ेगी तो जगह चाहिए होगी तो मैनेज कर लेंगे। अब हमसे क्या कह रहे हैं, देखो आपको भी पता है बेटा, ये इसका पोल, ये इसका फोकस, ये इसका कर्वेचर। ठीक है, लिख दूं मैं सबके नाम, तो भैया ये है इसका पोल, ये है इसका फोकस, ये है कर्वेचर एंड वेरी इंपॉर्टेंट ये इसका क्या होगा, मुख्य अक्ष होगा, यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस। अब हमसे कह रहे हैं कि आपके पास कई सारी चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें जो हैं जैसे कि उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या दी है बेटा आपको, क्या दी है, वक्रता त्रिज्या, जो कि कहाँ से कहाँ तक होगी, ये पूरी आपको यहाँ पर दी है और दी है भैया 3.00 मीटर। मुझे बताओ पॉजिटिव में जाएगी या नेगेटिव? सो आपको भी पता है कि ये जाएगा पॉजिटिव। आपको चिन्ह परिपाटी ध्यान है, दाई दाई ओर की कहानी हमने जाना था पॉजिटिव।
यदि एक बस इस दर्पण से 5.00 मीटर की दूरी पर स्थित है, अब एक बस की बात कर रहे हैं मतलब बिंब की बात कर रहे हैं, तो ये जो बिंब है मान लेते वो है वो यहाँ है और यहाँ से इसके दर्पण के बीच की कितनी दूरी है, 5.00 मीटर। ये होगा बेटा पॉजिटिव और ये कैसा होगा, जाहिर सी बात है कि ये होगा नेगेटिव। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? बाईं ओर अभी हमने जाना था ऋणात्मक होगा, दाईं ओर हमने जाना था धनात्मक होगा। ओके, चलिए, तो हमारी दो चीज़ तो हो चुकी है डन। सॉल्यूशन की तरफ अब मैं बात करती हूँ। हमारे पास क्या है भैया, आर वक्रता त्रिज्या को हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि हमारे पास कितनी है 3.00। सिंपली मैं इसे 3 लिख देती हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, है ना। अब आते हैं अगले कहानी। हमारे पास भाई यू भी तो दिया है और वो यू कितना दिया है 5.00 मीटर। सीधे मैंने लिख दिया 5 मीटर। एक चीज़ और, इसे प्लस करो और इसे माइनस करो, ये हमारा आएगा प्लस थ्री मीटर और ये आएगा माइनस फाइव मीटर। कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई कंफ्यूजन। चलो आगे बढ़ते हैं। हमसे बोला है कि भैया पहली बात तो हमें वी भी पता करना होगा क्योंकि फॉर्मूला लगाएंगे तभी तो सब समझ में आएगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट कहानी भी अभी हमें यहाँ पर मैग्निफिकेशन के बारे में भी तो निकालना होगा, हाँ या नहीं, तभी तो हमें ये सब समझ में आएगा। चलो तो एक काम करते हैं, आते हैं थोड़ा सा आगे। तो हमने क्या देखा कि हमारा r is equals to plus three metre और u इतना और v इतना। तो सुनो, हम यहाँ पर लगाएंगे पहले दर्पण सूत्र पर। सुनो, दर्पण सूत्र के लिए तो हमें क्या चाहिए होगा, वो हमें चाहिए होगा ना फोकस दूरी, वो कैसे निकलेगी, तो आपको ध्यान रखना है। आपको पता होगा r is equals to क्या होता है, टू एफ होता है, यानी फोकस दूरी, ये हमारी फोकस दूरी है। अब पहले तो हमें यहाँ पे यही निकालना है, सो मैंने ये small f is equals to R upon में क्या कर दिया इधर टू। मुझे बताओ भैया ये हमारे पास एफ कितना है, सो आर है हमारे पास तीन, ये है दो। अगर मैं इसे सॉल्व ना करूं तो ये मीटर में इतना निकल कर आएगा। क्या बात है, ये इतना निकल कर आ गया, वेरी गुड। अब हमने क्या किया बेटा, ठीक है, ये कहानी हमको अच्छे समझ में आ गई। नेक्स्ट आते हैं अब हम यहाँ पर मिरर फार्मूला लगाने, यानी मैं लगाऊंगी अब यहाँ पर क्या, दर्पण सूत्र। मिरर फार्मूला लगेगा, यानी कि बेटा दर्पण सूत्र लगेगा। दर्पण सूत्र क्या होता है, वन अपॉन में v प्लस वन अपॉन में u is equals to क्या हो जाएगा, वन अपॉन में ये हमारी focal length. So one upon में v हमें v हमें निकालना है, सो ये वन अपॉन में ये f, फिर ये प्लस का था इधर माइनस में चला जाएगा और ये वन अपॉन में u हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए बिल्कुल परफेक्ट चल रहे हैं अभी हम। सबको उसकी जगह पर क्या कर देते हैं बेटा, हम पुट कर देते हैं। वन अपॉन में एफ, एफ कितना है हमारे पास थ्री बाय टू है, ओके, ये ऑलरेडी माइनस में है, फिर हमने ये वन लिया, अपॉन में यू है, यू हमारे पास क्या है भैया, माइनस फाइव है। ओके, नो प्रॉब्लम। अब आते हैं वन अपॉन में वी की तरफ, जो कि हमारे पास है। इसी के साथ हमने क्या लिया, वन अपॉन में। अच्छा, अब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, टू ऊपर थ्री नीचे चला जाएगा, सो टू ऊपर थ्री यहाँ पर नीचे आ गया। हमने लिया माइनस माइनस, इसको क्या कर दिया प्लस, वन अपॉन में क्या हो गया भाई, ये फाइव हो गया। वेरी गुड, क्या बात है, वेरी गुड, क्या बात है। अब बात आती है कि मैम और क्या बाकी है इसमें, तो सुनो, अब होता ये है कि हमने देख तो लिया यहाँ पर ये निकल कर आया, अब इसे सॉल्व करेंगे। So one upon V is equals to, अच्छा दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना निकल कर आएगा, फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और फाइव टू ज़ा क्या होता है टेन, प्लस का प्लस आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे वन से, सो थ्री ही आएगा। सो ये हमारा हो जाएगा थ्री, है ना, फाइव थ्री ज़ा fifteen multiply by one, so answer क्या होगा, थ्री ही होगा। हमने क्या किया, one by V is equals to thirteen upon में फिफ्टीन। अब एक बात बताओ, हमें तो वी निकालना था, तो चलो ठीक है, हम इसे यहाँ लेकर आ जाते हैं, इसे इसके अपॉन में लेके आ जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन में थर्टीन। और बेटा जब हम इसको इससे डिवाइड करेंगे सो लगभग आप मान के चलो वन पॉइंट वन फाइव मीटर के आसपास ये निकल कर आएगा, ठीक है, ये इसके आसपास निकल कर आएगी। तो हमने देखा हमारे पास अगर हम बात करते हैं यू, तो वो कितना था भैया, फाइव मीटर। हमारे पास एक बस इस दर्पण से पाँच मीटर की दूरी पर स्थित है, यानी कि जो बिंब की अगर हम बात करें सो बिंब की जो वो दूरी थी वो कितनी थी, फाइव मीटर। और वहीं अगर हम वी की बात करते हैं, यानी कि उसके प्रतिबिंब की, उस वस्तु के प्रतिबिंब की, सो वो कितनी निकल कर आई है, वन पॉइंट वन फाइव मीटर निकल कर आई है। सो प्रतिबिंब की स्थिति दूरी पर स्थित है, तो प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति और साइज पूछ रहे थे, अभी बताएंगे। ऑब्वियस सी बात है भाई, देखो अगर मैं आपको डायरेक्टली बताऊं उत्तल दर्पण को लेकर, तो सुनो, उत्तल दर्पण में इस कंडीशन में अलग ही समझ में आ रहा है। पहली बात तो आभासी प्रतिबिंब बनेगा, जी हाँ बिल्कुल बनेगा आभासी। दूसरी चीज की कैसा बनेगा, सीधा भी बनेगा। और तीसरी चीज बेटा वस्तु से छोटा बनेगा, कैसा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा। इस चीज का भी क्या करेंगे ध्यान। लेकिन सुनो ये कैसे पता चलेगा अभी मैं आपको बताती हूँ, है ना। ये पूरी कहानी, ये तो हमने पूरे कॉन्सेप्ट ऑलरेडी जान के रखे हैं, तो हमें पता है कि यार ये कंडीशन तो निकलेगी, लेकिन मैग्निफिकेशन भी तो निकालते हैं, हमें एच डैश भी तो निकालना है यहाँ पर। तो सुनो अब मैं यहाँ पर एक काम करती हूँ, एक और लाइन खींची, लक्ष्मण रेखा।
ठीक है, अब मैंने क्या किया है यहाँ पर मैग्निफिकेशन, इतना बड़ा नहीं लिखना था, छोटू सा लिखना है। सो ये मैंने किया एम एच डैश अपॉन में H is equals to minus V upon में क्या है यू। सो बात कुछ इस प्रकार से है कि अगर मैं बात करती हूँ कि माइनस वी क्या है हमारे पास, सो वी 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 ये हो जाएगा हमारा 1.15 अपॉन में क्या है हमारे पास, तो यू है हमारे पास माइनस फाइव। अच्छा एक बात बताओ, इनके माइनस आपस में कटेंगे नहीं क्या? बिल्कुल, ये इससे कट जाएगा, तो हमें पता है 1.15 अपॉन में 5 होगा, इसे इससे डिवाइड करेंगे तो भैया ये 0.23 आएगा। क्या निकल कर आएगा इसका मैग्निफिकेशन? सो अगर मैग्निफिकेशन की बात करें तो इससे ये 0.2 गुना होगा, है ना, 2-3 गुना होगा ऐसा हम कह सकते हैं। सो ये इसका बेसिकली क्या निकल कर आया है, मैग्निफिकेशन यानी कि आवर्धन जिसे हम कहेंगे। साइज की बात करें तो वो मैंने आपको बता दिया है, आभासी होगा, सीधा होगा और ऑब्वियस सी बात है वस्तु से छोटा होगा। सारी चीज़ें डन, सारा सब कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। पहले हमें वक्रता त्रिज्या से क्या निकालना होगा, फोकल लेंथ, फिर हमें दर्पण सूत्र पे उसको पुट करना होगा, फिर हमने यहाँ से क्या निकाल दिया, प्रतिबिंब की दूरी निकाल दी, फिर मैंने यहाँ से आपको आवर्धन के बारे में बता दिया। दैट्स इट। नाउ आज का लास्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने और फिर हो जाएगा हमारा सेशन फिनिश। कोई वस्तु 4.0 सेंटीमीटर साइज का एक बिंब किसी 15.0 सेंटीमीटर फोकस दूरी के, क्या बोल रहे हैं, 15.0 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 25.0 सेंटीमीटर दूरी पर रखा है। दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखा जाए कि स्पष्ट प्रतिबिंब हमें यहाँ पर प्राप्त हो जाए। प्रतिबिंब की प्रकृति और साइज हमें यहाँ पर क्या कर रहे हैं को बोल रहे हैं बेटा, ज्ञात करने को कह रहे हैं। तो चलिए ठीक है, जानते हैं इसके बारे में, हम समझते हैं कि ये क्या है। चलिए ध्यान से सुनिएगा, हम इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारे पास क्या दिया है, h, जो कि क्या है भैया 0.4 सेंटीमीटर, इसे हम 4 सेंटीमीटर ही लेकर चलेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज हमारे पास क्या दिया है यहाँ पर, सो हमारे पास u दिया है माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होगा। ये क्यों, क्योंकि बात चल रही है अवतल दर्पण की, मैंने आपको साइन के बारे में ऑलरेडी सब बताकर रखा है। वहीं अगर हम बात करते हैं फोकस दूरी अवतल दर्पण की अगर बोलेंगे सो वी, सॉरी स्मॉल एफ की अगर हम बात करेंगे फोकल दूरी, वो हमारा माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। हमें यहाँ पर अभी v फाइंड करना होगा और हमें क्या फाइंड करना होगा, h डैश। चलिए निकालते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर एक लक्ष्मण रेखा खींच देती हूँ। सीधे हम आते हैं दर्पण सूत्र की तरफ। किसकी तरफ, दर्पण सूत्र यानी कि मिरर फॉर्मूला। ध्यान से सुनिएगा, वन अपॉन में v प्लस वन अपॉन में u is equals to one upon में f होगा। वन अपॉन में v यहाँ रखते हैं, वन अपॉन में f ये माइनस में लेकर चले जाते हैं, वन अपॉन में u, अब इनको इनकी जगह पर रख दो। F हमारे पास कितना है माइनस फिफ्टीन, ये हमारे पास कितना है माइनस ट्वेंटी फाइव। कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसे हम, सो, इसे हम कर सकते हैं ऐसे सॉल्व कि हमने देखा कि वन अपॉन में v is equals to minus one upon में फिफ्टीन प्लस वन अपॉन में क्या होगा ये ट्वेंटी फाइव। कुछ नहीं करना है, एलसीएम ले लेते हैं, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव एलसीएम, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौको पंद्रह का पंद्रह, पंद्रह तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह साठ, पंद्रह पंचे पचहत्तर, पाँच बार में जाएगा, सो ये माइनस फाइव, फिर ये प्लस का प्लस पच्चीस तीन पचहत्तर, ये थ्री आ जाएगा, वन अपॉन में v is equals to minus two upon में सेवेंटी फाइव। अब हमें यहाँ v निकालना है, सो ऑब्वियस सी बात है सेवेंटी फाइव अपॉन में टू होगा, डिवाइड कर देंगे तो ये निकल कर आएगा दो तिया छः, दो सत्ते चौदह और दो पंजे दस मीटर। हमारा v कितना निकल कर आया है, minus thirty seven point five metre. अब हम एक काम करेंगे, यहाँ पर खींचेंगे एक लाइन और हम क्या करने वाले हैं तो सुनो, हम यहाँ पर निकालेंगे मैग्निफिकेशन जो कि h डैश अपॉन में h माइनस वी अपॉन में क्या होगा u। तो ध्यान से सुनिएगा, अगर हम बात करते हैं h डैश की, है ना, तो देखो सबसे पहली चीज हमें फाइंड ही वही करना था, तो सिंपली एक काम करते हैं, h डैश को यहाँ करते हैं माइनस वी और ये हमारा h यहाँ u यहाँ, so h dash is equals to minus thirty, ये तो माइनस का माइनस होगा और ये minus thirty seven point five multiply by क्या होगा फोर अपॉन में यू, यू कहाँ गया हमारा यू, यू, यू तुम कहाँ चले गए भाई, सो ये होगा माइनस ट्वेंटी फाइव, इससे इसको माइनस कर दो और अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे सो ये वन फिफ्टी होगा, ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर देंगे तो सुनो इसका माइनस तो रहेगा ही, एच डैश हमारा कितना निकल कर आएगा माइनस सिक्स निकल कर आएगा। कितना निकल कर आएगा, सो भैया एच डैश हमारा निकल कर आएगा माइनस सिक्स। बाकी सारी चीज़ें तो उसकी जगह पर दी ही हुई है, सो यही इसका होगा करेक्ट आंसर। सो होती है यहाँ पर इसकी कहानी कंप्लीट। और यस सेंटीमीटर मेंशन कर लेना वरना आपका होगी ये क्या होगा। वस्तु के प्रतिबिंब की अगर बात आएगी, चलिए एक छोटा सा होमवर्क मैं आप सभी को दे रही हूँ, आप मुझे इतना पूरा होने के बाद बताएंगे कि वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बना है। एक हिंट दे देती हूँ कि ये आवर्धित बनेगा, बड़ा बनेगा। आंसर आप बताइए कि, अ, रियल है या फिर वर्चुअल है, क्या लगता है इस पूरी कहानी को देखकर। सो आज के लिए इतना ही, छोटू सा होमवर्क मैंने आपको दे दिया है। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, शेयर करना नहीं भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ साथ कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं मैग्नेट ब्रेन्स के, यहाँ पर भी ज़रूर जुड़िएगा। वाईटी पर भी आप हमारी क्लासेस ले सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू भी ले सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे जुड़कर हमारी क्लासेस ले सकते हैं। ये हैं हमारे वो सारे बच्चे जिन्होंने खूब मेहनत करी, आज उनकी फ़ोटो यहाँ पर है। आप भी मेहनत करिए, आपकी भी फ़ोटो लगाएं। ई नोट्स ई बुक के लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये ही हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English. So video कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में आगे की कहानी के साथ। Thank you class.